हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में लेकर आ गया हूं RRR movie के रिव्यू के साथ। तो दोस्तों, आप भी जूनियर NTR और Ram Charan की यह फिल्म देखने का मन बना रहे हैं तो पहले इस वीडियो को देख लीजिए, जिसमें आपको इस फिल्म के सभी जानकारियां दूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मैं सुमित के Rawel Ji Media में आपका स्वागत करता हूं। आप भी जूनियर NTR Ram Charan के डाई हार्ट फैन है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि एक बड़ी सफलता के बाद जब कोई निर्देशक अपनी अगली फिल्म के साथ थिएटर पहुंचता है तो यकीनन उससे उम्मीद कई गुना बढ़ जाती है। फिर अगर ये सफलता ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर वाली रही हो तो उससे उम्मीदों का सैलाब उमड़ पड़ता है। ऐसा ही कुछ बाहुबली की सुपर सक्सेस के बाद निर्देशक SS Rajamouli की फिल्म RRR को लेकर रहा है। दोस्तों, Ram Charan और जूनियर NTR स्टार निर्देशक SS Rajamouli की इस फिल्म से दर्शक और क्रिटिक्स सभी की उम्मीदों काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। भारी उम्मीदों के बीच ये फिल्म सिनेमाघर पहुंच चुकी है। तो क्या इस बार भी बाहुबली निर्देशक वही कमाल करने में सफल रहे हैं? फिल्म दर्शकों को थिएटर खींचकर लाने और फिर पैसा वसूल मनोरंजन देने में कितने सफल रहे हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करें इस फिल्म की कहानी की तो फिल्म RRR हमें कोमाराम भीम यानी कि जूनियर NTR और अल्लूरी सीताराम राजू Ram Charan की कहानी को बड़े पर्दे पर दिखाती है, जिसमें उनकी असली संघर्षों के बाद एक फिक्शनल स्टोरी की कहानी बैकग्राउंड में दिखाई जाती है। इससे ज्यादा आपको इस फिल्म की कहानी नहीं बता सकता। वहीं दोस्तों, बात करें कि इस फिल्म में क्या खास बात है तो यानी कि पॉजिटिव पॉइंट की तो Ram Charan और junior NTR star film RRR की सबसे बड़ी खासियत यह है कि कैसे निर्देशक SS Rajamouli पुराने जमाने के सिनेमाई अनुभव को छोटे-छोटे पहलुओं के साथ बड़े पैमाने पर फलते फूलते कैनवास के साथ जोड़ते हैं। भीम और राजू उस तरह की दोस्ती का परिचय देती है जो हम पुराने दिनों में बॉलीवुड की कई फिल्मों जैसे शोले, याराना, दोस्ताना और दोस्त के जरिए देख चुके हैं। बेशक जब आप राजामौली, NTR और Ram Charan की इस अनोखी यात्रा में शामिल होते हैं तो बड़े पर्दे पर ये सिर्फ मनोरंजन और शानदार प्रदर्शन के अलावा और कुछ नहीं उम्मीद करते हैं। ये फिल्म उस वादे को पूरी तरह से निभाती है। RRR एक ब्लूप्रिंट है कि कैसे दर्शकों को एक के बाद एक बड़ी स्क्रीन पर उनके पैसे का मूल्य दिया जाए। हर शॉट एक घटना है, हर फ्रेम स्वाद लेने का अवसर है, जबकि दो लीड स्टार्स को पूरी तरह चमकाने का एक समान मौका दिया जाता है। फिर वो जो अपनी प्रतिभा और करिश्मे से करते हैं वो कमाल के हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि निर्देशक राजामौली की फिल्म RRR में छह शानदार पल हैं जो कहानी में जान डाल देते हैं। भीम का इंट्रोडक्शन सीन, नदी से बचाने वाला सीन, नाचो नाचो गाना, प्री इंटरवल ब्लॉक जो सबसे शानदार है, और Ajay Devgn का कैमियो, और आखिरकार दोस्तों क्लाइमेक्स। दोस्तों, फिल्म की कहानी के बारे में और ज्यादा नहीं बता सकता। निर्देशक राजामौली के स्क्रीन प्ले और कहानी बयां करने की उनकी क्षमता इस फिल्म में चार चांद लगा देती है। दोस्तों फिल्म के सभी कलाकारों ने अपने अपने किरदार में जान फूंक दी है। विदेशी कलाकारों ने भी अपनी अदाकारी से फैंस को इम्प्रेस कर दिया है। वहीं दोस्तों फिल्म के आखिर में निर्देशक राजामौली हमें याद दिलाते हैं कि कैसे एक स्मार्ट फिल्म मेकर अपनी चतुराई से रामायण के हिस्से को आखिरी पार्ट में इस्तेमाल कर इस फिल्म को न सिर्फ और अद्भुत बना देते हैं, साथ ही स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि भी पेश करते हैं। फिल्म के टेक्नीशियन की बात करें तो के के सेंथिल कुमार की सिनेमेटोग्राफी, एम एम कीरावेनी के गाने और बैकग्राउंड स्कोर कमाल के हैं। वीएफएक्स भी काफी शानदार है। साथ ही Ram Charan और जूनियर NTR की हिंदी डबिंग के लिए तो तालियां बजनी चाहिए। वहीं दोस्तों बात करें इस फिल्म के निगेटिव पॉइंट की तो ट्रिपल आर में केवल दो ही चीजें हैं जो खटकती है। पहला, जेल तोड़ने वाले सीन का थोड़ा ज्यादा ही फिल्मी और ओवर द टॉप होना और दूसरा फिल्म का अचानक से खत्म होना, जबकि आप उम्मीद करते हैं कि अभी कुछ और भी होगा। इसके अलावा फिल्म जबरदस्त है। अब दोस्तों बात करें मेरी ओपिनियन की तो SS Rajamouli के इस जादुई करिश्मे को देखना एक अनुभव है। ट्रिपल आर एक परफेक्ट मसाला मूवी है जो दर्शकों को हंसाएगी, नचाएगी, रुलाएगी, गर्व से भर देगी। फिल्म का वीएफएक्स कमाल का है, इसलिए आपको इस फिल्म को एक बार जरूर देखना चाहिए। यह फिल्म आपके पैसे को फुल वसूल कर देगी। और अगर आप Ram Charan, जूनियर NTR, Ajay Devgn के डाई हार्ट फैन है तो आपको इस फिल्म को मिस नहीं करनी चाहिए। लास्ट में दोस्तों कुल मिलाकर इस फिल्म को आपको जरूर से जरूर देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों बाहुबली के बाद कोई ऐसी बड़ी फिल्म आई है जो आपको पूरी तरह से मनोरंजन कर देगी। तो दोस्तों ये थी जूनियर NTR Ram Charan की फिल्म ट्रिपल आर की पूरी जानकारी। तो दोस्तों आपने यह फिल्म देख लिया तो हमें नीचे कमेंट्स कर अपना रिव्यू जरूर दीजिएगा। और आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आप भी Ram Charan, जूनियर NTR, Alia Bhatt, Ajay Devgn के डाई हार्ट फैन है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि इस फिल्म की आने वाली सभी बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट की जानकारी आपको मिल सके।